जो सब खंडां प्रह्मंडां दा मालक है जदो देना जड़ी है एथे किसे मंत्री संत्री ना कोई गलबात हो गए कई धावां दिवक होने है पर जिनना दा अकाल पुर खनडी नाता जोड़ता मारा जने अमर्त शका के उनना नुपी कुछ मिलेगा यह अनपव बरकाश है इस करके वड़ा खजाना जो तीसरा सरूप सर्बलो गरंथ रचना की थी जेडी रचना दिविच्च चार जुग शत्ती जुगां तो बाद होन वाली महां पर लो चार जुगां दा नाम महादम चार कुंटां दस दिशामा वाहे गुरु गुर्मंतर है जब हम मैं खोई इत्थे आके सद्ध हंदय भी ये संपूरनता हो गई सद्गुरु पातिशा ने अकल ब्रहमंड ब्राट सरूप कहने नो पाल पुर्खदा ब्राट सरूप उधे ज अक्ठां ते सूर्ज ते चंदे दो अक्ठां ने तेड़ा गाल पुर्खदा ब्राट सरूप है चौदा लोग का जो फैले आ होए ते क्रोडां प्रहमंडा जो पस्रे आ होए है के दे दो अक्ठां ने सूर्ज दे चंद्रमा सत अकाश उनना दसी से सत पताल उनना दे चर्ण ने अ साधी दुनिया उनना ने पेट जांदी है जिननी बनस्पती है फाल फोल काख कंडा रोख विर्ख अठारां पार बनस्पती दे जंगल बेला एवनने दे शरीर दे केसने जिनने प्रथवी दे जंगल ने जम बनस्पती रोख विर्ख है एक आल पुर्ख दे शरीर दे केसने जिन्डिया नदिया नाडे द्रिया नेरा भाग रही आइ एवन दे सरीर्दिया नाडिया दे उपनाडिया ने इन्हों कहिंदे ने ब्राट सुरूप वड़ा साहिब ते ओ ब्राट सुरूप सर्बलो मारा ची दखा है हमारा जिन्द सर्बलो नाम के में प्याव हजारां जोग पहलना हूँ अहुनेदा ने कुछ भिलमा विये चीज़ते बनाईया ने एउनन एलियन कहें देने जू एफो एलियन ऐस नाम नलुनन वे पर्गट करके विखांदे हैं पर सटे गुरु गोगन सिंग माराज ने आ तेन साव साल पहला हुना दी कथा दसी है सर्बलो गरं था अंदर अजेडे राक्षे सी के ओही दे एलियन ने वो दुझे ग्रहा तो आँदे ने वो पदाल जो आए इसी सटेली ता दुझा ग्रही है वो पदाल दे विच्चों आए सन ती पदम देंत ती पदम पदम एक गंदी दा अखर है जिमें सो हजार लख गरोड अर्ब घर्ब नील पदम वो तो बाद संख ते फिर असंख हो जानदा फिर गंदी वदे हो जानदी ता लख करोड अर्ब घर्ब नील पदम ती पदम सेना चड़ी देंता दी उन्हाने शारी प्रतवीदे कव्जा कर लिया ते जीड़ी उन्हान दी साइंस है अपने नड़ों किदे बड़ी आए व किते तागत वारा है जड़े उनना दे हथे आरने जदो चल देया अकाश दे तारे टोट जन देने उलका पात हो जन्दा है जड़े एलियन ने हजारा जोग पहला हो साठी तर्ती दे कवजा करके बैठ गए इत्थे उनना ने राज कैम कर लिया फिर अकाश नुजड़ गे उ सब अपने डंडे ड़रू जाके दड़गे जंग लड़या हार के बड़ी बुरी तरह कुटे भी कई गलाम कर ले इनन दे कारवाडियां इस्तरियां बच्चे सब देंताने कैद कर ले ते जेड़ा उनना सारे एलियना दा सरदार सी ओदा नाम है बीर जनाद उसारे देंता ना सरदार सी ओफिर इंदर दे यासन दे बादशा बढ़के बैठा एंदे कई सालां तको कावज रहा इंदर दे यासन पे ते देंताने साठी तर्थी दे जीव जन्तु दा उइं खागे हो पसू पंशी सब खागे ऐसे ऐसे प्यान का देंत सन अगर उनना ने बार नो फूक मार दी ना अपने मुख जो सब रोख पे रखोट जान दे सी तो फान आ जान दा से अगर अंदर नो खेचली पाउन हवा ते सब पसूट अंडावना दे अंदर ही चल जान दा से एहो जे देंत एक उनना चो ऐसा देंत सी उदा नाम सी कलंका किसे शेश्टर दा किसे चीज दा उदे अशर ना होए देवतिया ने फिर उदे ते का ऐसा तीर चलाया उदे चो सब बादे ठूहां दी वर्खा होई एननी बर्खा हो देंत दब्या गया सब बादे ठूहां दे टेर च दब्या गया उदे मरेया फेर भी नहीं उननु जहर जड़गी एनना नशा होया जहर दा मूर्शित हो गया ते देवतिया ने की करया एक पथराट दा संदूग पथर दा उदे सरीर नो बेच पैक करता हो दे उदे संगलान लसीला ला दिया फिर दूजा संदूग चड़ा दा पथर दा ऐस तरह सथ हजार संदूग चड़ाया हो दे पथराट दा ते संगलान लसील करके जमेना ने स आमावेन लदेन समंदर चे सुटेया, इदा ही उस देंत नो जाके समंदर चे सुटेया देवतेया, फेरू दे तो खेडा शुटेया ना, ऐसे ऐसे प्यानक जिडे एलियन कहे जंदे सी, उन्हाने सारे लोकां देखवजा करने, कई सालां तक कैम रहे, कुल अंस वंस जीव ज आड़ करता सब कोज, ते जेडे भचे उन्हाना तो लोकशेप के जंगलां भेले आच, वाकी सब ना दी भाउज, ती पादम के ते बैठना टेके, ती पादम दयात, वोगी इन्ने पे आनक एक से बढ़ करे, कोई कलंका, कोई कोहूं पे आवन, कोई रणंका, कोई पीहिम नाद, कोई रखत वीज, कोई संबन संब, कोई चंड मुंड, अनेक आदायां तो होए निगना दी भाउच, ता साथ संगत जी, अखीर, जंगलां जलोके होए देवते, जो जाना बचाउनत काम जाब होगे, उन्हाने पगदी रंब दित्ती, साथ नाम वाहे ग्रूँ, साथ नाम वाहे ग्रूँ, साथ नाम वाहे ग्रूँ, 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 तो पही ओ जंगल जे जाके ये काल पुर्खता जाप करने गए। पुद्रों ता देंदा दे बाप वद गए क्योंके बहुत सारीया देवियां उन्हान लड़ोंने जवर्जना करते। कईया नि उन्हानु सवकार ना कीता अपने पेट वेच कटारियां मार के मर गईया। उन्हान दा धोश उन्हान लगए। पाप कीते ओना दे सर चड़ गए। देवत्यां दियां पुरियां जो नशे भिशे खलार देनाने पमण कुट्या देंताने जिननानु एलियन केंदेने सारा पांग करता हुना ना कोई मर जागा ना शड़ी ते उद्रों देवत्यां दी जड़ी पागती सी जंगल जाँ उँ अकालपुर्ख नो पहुंच गी अकालपुर्ख दी दरगाच ना दी पकार पहुंच गई महाराज परगट हो गया देवत्यां दर्शन देता केंदे जी बहुत दुखी हैं महारा केंदे पही अपने हंकार करके दुखी हंदे हो तो अनु अपनिया पद्वियां दा हंकार हो गया और देंता ने तो अड़े तो बड़ी ताकत हसल कर लई तुसी जब तब कीता हुन तो अड़ी ताकत बद जेगी तड़ी रख्या करांगे माराज ने तीर जदिता केने आउं करो फुना रिशिया ने पेश ला देो फुन फेर ओहो जंगी राज साज का सुलो ते जंग दी त्यारी करो केने फिर अकाल पुर्ख ने एक अवतार कार्म कीता जेस अवतार दा नाम ही सर्भलो माराज है जिनना ने तिनना लोकां जो सारे एलियना नू खत्म कीता तो अवतार दा नाम है सर्भलो माराज नहीं ता साठी भृत्वी भी खत्म पताल दे उन्ना ने उन्ना दा कग जैसी ते देवत्यां दी दुनिया भी खत्म पर अकाल पुर्ख ने एक सरूपदा आर्म की दा ते ओ सरूपदा नाम है सर्भलो महराज ते सारा सरीर सर्भलो दे शाष्टरा तो बनेया होया सी अपने मुख वेच जिमें दंदने उनना दी जगा दे कटारा लगिया होया सा आ नितर कन नासका इना दे विचो अगनी दे गोले तो पांदिया बैरला वांग चल दे सन ते आज ड़ा सरीर ते साथे ते न करोड के से रोम है एक दे ना तिखे किला ते बर्षया वांग सरीर ते खड़ा सी माराज सर्भलो जी ने अइड़ा बजरंगी सरूपता अर्म कीता कि सारे देवत्यानू के ने आजो तर्थीदे मनुखानू इकठे कर लिया इन्दे सर्भलो मारा इदी भावज चे कुल जीव जंग तू सीगा कुल पशू बंची हाजर होया ते फिर उन्हाने देंतानल जंग कीता सारे आनू खत्म करके देवत्यानू उन्हा दा स्वर्गदवा दिता ते ती कुल देवी देवत्या उथे बसा होया सनू मनुखा नू उन्हा देंतान तो जाद कराके साड़ी या तर्थी दे दिती ते जेड़े ओ एलियन सन कुछ कमार दिते ते बाकी दे बचे अपने बताल नू दाड़ गए एक ने पाई हुण भी आ सकते है पर जिनना जर गुरु गरंथ साव तखते बैठे है ते अकलंगी दर साव जी दी रचना प्रकाश है उन्हा जरो एस संसार्थ नहीं आ सकते ये रुहानी ताकत है एक उनकार जो हाई कमान कुरूडा ब्रह्मंडा दी ये उन्हा दा बंथ है ये उन्हा दा सुरूप सिरी गुरु गरंथ साव महराज है ताही महराज ने अमर्थ शिकागे शाष्टराना लैस करके फाज बनाई है कि दर्मदा पर चार पर सार होवे अमर्थ संचार होवे हर कोई शाष्टर दारी होके काल पुर्खदे हुकम बिच बिच बिचरे ओ महराज ने जिटा राज करेगा खाल सादा एक मिशन चला देता केंदे सारे बिश्वते लागू होवेगा ता ओ सर्बलो महराज दी सारी रचना महराज ने सचखंड स्री हजूर सहीब दिखे नगीना का आट दे समने जो गुरु पंथ बुड़ा दल पंजवा तक्त दा अस्थान शोणी नहिंगा सिंगा जो है ओ स्थान दा नाम ही सर्बलो भूंगा उठे महराज ने सिरी सर्बलो जी तीसरे सरूप गरंथ सहव दी रचना कीती जिस विच चार जुग चारे जुगां दा नाम महात्म तेन समे ते इसे तरह दस दिशामा चार कुंटा ते खाल से पंथ दी सारी जितनी मरजादा है वो इस तीजे गरंथ दे विच रचना कीती ये सारी गुरू की बाणियें एदा सबूत है कि जो आद गुरू गरंथ सहव दे विच पे एद सी वाहे गुरू तेरा सब सदका नरंकार प्रवसदा सलामत कहना सके को तुं कदका वो वाहे गुरू काउन है कितना बड़ा है ये जानन दी ते इच्छा ही रह गी सी फिर माराज ने उस सर बलो माराज दे विच दर्ज कर देता वाहे गुरू नाम महातम दा बहुत बड़ा परसंगा हुदा सर बलो गरंथ अंदर एजड़ा वाहे गुरू शवद अपन सहजे ही कैदने है और एदा असर कितना बड़ा है एदा महातम कितना है बहुत बड़ी वारता है चार जो गांदा नाम महातम है वाहे गुरू शवद जो सर बलो गरंथ अंदर माराज ने ए तीजे गरंथ दे विच संपूरन ता कर देती इत्थों ए सद हंदा है के शिरी आद गुरू गरंथ साहिव शिरी दसम गुरू गरंथ साहिव शिरी सर बलो गुरू गरंथ साहिव ए तिन्ने सुरूप एक दूसरे दे नाल अपेदने ते पूरी ए रचना एक एक अखर सत्गुरां दी अमर्त बानी है वाहे गुरु शव्ट जा विस्थार कर देया महराज ने ए अमर्त बचन भक्षिश की ते विशन पद्पन्याक की राग है ते जिवे आदगुरु गरंथ सेव दे विच कती राग ने एसे तरह सर्बलो गरंथ महराज दी रचना विच तेन सौर आग दर्ज कीता गुरु गोगन सेंग महराज ने ते बवंजा तरह दिया पाशा मा लेंगुएज ए रचना दे विच महराज ने दर्ज कीता बवंजा तरांदी पाशा आज इड़े अजगल दे आदनत नाम पा गन पिश्टल गैद ने अध्यारानू इस सर्भलो माराज लिखे होए लुँ इंगलिष्टों लेके माराज ने अर्बी, तोर्की, पहलवी, पश्टवी, भार्सी, उर्दू, हिंदी, पंजाबी, गुर्मगी जितने सरूप ने बवंजा तरांदियां पाशावां सर्भलो गरंथदी रचना विच माराज ने दर्ज कीतियां कल्प कल्प प्रत्यक्षर कही सिरी गुरु नानक जापियो सही सा मंतर प्रभखाल सैदीना वाहे गुरु पदपावन कीना कल्प केंदे हैं चार जुगा है एक सेट उनों कल्प केंदे शत्ती जुग उन्हों एक कल्प केंदे जुरु नानक सैव ने वाहे गुरु शवदापा नों देता है ना ओदा एक एक अखर माराज ने शती शती जोग जाप करके चार्ज कीता है एक अखर की है बाबा वास देव इस सत जोग दा मंतर सी विश्णु जी नू मिले आ काल पर खबलनों के जाओ सत जोग देव जवास देव वास देव जपाओ जीवां दा कल्यान होवेगा गदी प्राप्द होवेगी ओ जोग देवतार सी गे विश्णु जी ते वास देव उस जपाओ सी फिर द्वापर जोग आया ओदे अवतार होए सिरी कृष्ण जी जादवां दी कौल विच्चों ते उन्दा नू नाम मिले आ काल पर खबलनों हरे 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 केंदे जाओ संसार मुए हरे हरे नाम जपाओ दे द्वापर जोग दे वासियां दा कल्यान करो उस जोग दे पाहियो गुरू सन अवतार सन फिर तरेता जोग आया ओदे वेच शिरी राम चंदर जी अजुद्या ते इसे तरह जिन्ना ने रावन दावद कीता इसे तरह लं सारे पाखी दसेने महाराज ने दस्म गुरू गरंच साव दे चावी अवतारां जाओ और फिलहाल जेडा विशा है वो वाहे गुरू शब्द पहाव द्वापर जोग दे अवतार नू हरे शब्द मेले आ के द्वापर दे वासियां नू हरे हरे जबाव दे उन्ना दी कल् पूरू सन फिर्टरिता जोग आया राम चंदर जी ओस जोगते अवतार होए राम शब्द मेले आ उन्हाने राम राम जिपाया हरे राम हरे राम ते इस तरह फून जिडा जोग है ओ एकल जोग ते अवतार कौन है जो तरूप हर आप शिरी नानक कहायो सारे मुबार्क ने आपो अपनी जगा आपो अपना जोग पकता आगे गयने अपने तर्मदा अद्व रखो कि दूसरे दी कोई जिमें नखे दी जाओ गर्मद दा भिशानी है सारे आपो अपनी जगा मुबार्क ने एक फुलवाडी आपर मेशर दी एक कमल फुल है एक होर शरेणिया जाओ दे ने कोई गुलाब है सब दी आपो अपनी खश्बो है ते रंग रूप है महत्तव है एसे तरह ए तर्ती तर्मशाल है बवन पाणी अगनी पाताल तिस विच तर्ती थाप रखी तर्मशाल पर ए तर्मदी शालाच अकल जुग दे विच सब तो अत्म तर्म हो खुद अकाल पु पर सिमर्त अंत अनंता मरेकें दे पाहियो सारे नाम भी सच्चे ने वो अवतार भी सच्चे ने पर मिश्र दे हुकम चाये अपनी कार गुजारी पुगता गए और हुण कड जुग है अब कलु आयो रे एक नाम भोबह भोबह महरेकें दे हुन सब जुग नहीं है नाही हुन तरिता है फिल हाल कर जुग चल रहा है अब कलु आयो रे इस करके दे चकले नाम भा महापम ते इस करके ते नाम दे महादम दा जोग है कला दा जोग है ता सद्गुरा ने आदनक एक बग्यानक तर्म देता सनु आ सिख तर्म जिड़ा कुदर्त दे निजमान सारवी अकाल पुर्खदी कुदर्त विच पर मानता है जेहोजा सरूप कुदर्त ने बनाता सत्करेजन गुरूप शाता सोकाहे का डर्दा जीयो मारा केंदे ओना अंडरेखन सकलसूर्थ जेहोजी कुदर्त ने बनाती उनु पंजक कारानाल टाकलवे ते काल पुर्खदी बंदगी वेच जड़ जावे मारा कह एंदे उन आ डिंगे? जिड़ा कुदर्त देन सार रेंद है कुदर्तो तिस और रख्या भी कर दी है उन्हों नेचल के सिक्यारडी कह दी है गपत रख्या अचानक रख्या हो जानी वो कुदर्त कर दी या एक काम आई जेसी कुदर्ट नार भैर ही पाया होया कुदर्ट दी शकल सूर्ट बगाडन तही लगे होये फिर हनीगार को भी है अकेसा नहीं महत्वल आलो माराज ने क्यों गुरू की मोर क्या आप उन सूर्जी सेस्टम चल रहे ने संसार्ज सूर्ज दी रोशनी नू बदल के एक उर्जा बनागे देने इसे तरह जड़े सर्थे केस ने इस सूर्जी सेस्टम है काल पर खदा पहला ताई धमाग दे पैन वाली तपस नू रोक देने फेर हो तपस नू बदल के सरीर लई उर्जा बनादन दे ताई हे कुदर्त ने ना दी रजना कीती है इनन बगाड के अपना ही नुकसान है ये से करके आदगुरु गरंद सहीब दा शब्द है हुक्म है साबत सूर्थ दस्तार सिरा महराज ने कुदर्त ना पंजग कारान ना सरख्या कर दिती सरीर दी दे सारे आत्मा दे खजानने दी ताउ सर लोग रंथ दे अंदर खालसा बदवीदा वर्लिन कीता मराज ने बाहे गुरु महातम इतना बड़ा है चारे जुगां दी शक्ती कठी करके एक वाहे गुरु शवद बना दता वासोडेव हरे गोबंद राम इचार जुगां दी मंतर ने वावा हाहा गगा राराः चारा नू कठे करके चारो मिन वाहे गुरु उचार मारा इक ने पहला अवतारानों शक्तियां दितियां सी ना किसे नू चावदा कला किसे नू ठारा कला सोला कला सोला कला संपूर्ण जड़या अंत कला हुई ठाक कर जड़या इमारा इदे बचेंगे सोला कला संपूर्ण भड़या वो भी पिछले जुगां जो भड़ गए ने पर जिड़ा ऐस जो किचा आया है वंत कला होई ठाक और चड़या उसारिया कला दा खुद मालक आप अकाल पुर्ख गोवेंद अकाल पुर्ख वाहिगरू परमेशर है कांकर के चार जुगां दाई मंतर वाहिगरू गुर्मंतर है जब हम मैं खोई एदी पूरी कथा सर्बलो गरंथ अंतर दर्ज कीती ता इतना वड़ा खजाना सद्गुरा ने इन अतेनस रूपां देविच धित्ता ते आज एड़े आज गल दे बग्यानक बच्चे ने ओभी सोनलो पाई आज एड़े एलियन कहन दे आना उसर्बलो माराज ने खत्म कीते सन ओही अवतार होया है ओधी कथा कलंगी तरजी ने एक रंथ दे विच दर्ज कर दिती तांकर के हर जोग दे विच ही अकाल पर अवतार दार्ण कर देने ते साड़ी सुरख्या कर दे एस जोग दे अवतार ने गुरु नानक देव सहव जिनना दे बारा सरूपहन दस पादशाया ग्यारमा गुरु पंथ खालसा ते बारवे क्रोडा प्रहमंडां दी सहवी दे मालक शवदा अवतार सरकार एकुल आलम शाहे शहिनशा साहिब स्री गुरु गरंथ साहिब महराज जुगो जुगो टल सत्गुरु ने क्योंके सच पराना होगा नाही 500 साल पहला जना ने बाणी बड़ी हो भी तरगे अज आत्वां भी तर रहे हैं हजारा साल बाद आउन वाले अंदा भी गल्यान करेगी क्योंके बाहो बाहो बाणी द्रंकार है सच पराना होगा नाही ये सच है सच की बाणी नान का अख है के दरगाही पैगाम है सद गुरान दा सब जीवान नो आ संसार सागरचों वार नवास ते ता इतन सरूप आद श्री गुरु ग्रंथ साहिव, दसम श्री गुरु ग्रंथ साहिव, श्री सर्भलो ग्रंथ साहिव कि तेन सुरूप गुरुप की बानी दे हम दो सुरूप जेडे हो रहा हुआ। पहले ने पाही शिरीमान पाही गुरुदास जी जिन्ना दिया वारा ने कि वेत सवये गुरु सिख्षी दी रचना येडी गुरु कार्चों सिख्षी और लखवी दिती साड़े ते परभुतार करने। ते फिर गुर्वाणी दे लखारी ने तानलखारी नाम का जने नाम लखाया साच्च उन्ना ने नसीहत जो गुरु दर्तों परापत होई हो इन्ना अपनी अरजनामाज रच दिती। ते गुरु का सिख्ष कैसा हो गए हर तर्म दी ते दुनिया दे हर पक्ष दी नजर एक दजार करवादता उन्ना ने अपनी रचनाच ते एवी नाल बेंती या सद्गुरा ने परमांत कर दिता के इन्दे गुर्बाणी दे गुड रहसां दे रमजां दे खजाने दी पाई गुर्दास जी दी सिख्षी नजर द्वारा ही इल्म होवेगा, ते हुड मत द्वारा आग गुरु रचनावाद अन्त नहीं मिलदा। गुर्मत द्वारा पता लग देज्ध", के बैंत बैंत, बैंत को करंत पाठ पेखेंधी है। जो तिना समयादे विच, तिना लोकादे विच मायादे तिना गुणातों उपर जो बेयन्त है, ओ गुर्बाणी कर दिया नू देसे जान दा है, उन्हों के दिर यनुफाभ औपरकास, ओ सुर्ति जनुफाभ उनद, इपक दणे किया है, तु सही लखाय जो कोई रूप है हर रूप नदरी आया गुरू की नजर एदना दुनिया नूँ वेखो तुम देख़दे हो हर का रूप है ते इत्थ ही भर्ज कर लो हर कोई एक दूजेनू हरीदा रूप जाने अपने मादा पिदा पहन पुरामा पिदा वजर्गां दा अदव सतकार हर कोई सच दी दहलीज ते कैम रखे ते नूप परमिशर दा रूप जाने ते होर कोई दुजा सच खंड नी है वो ऐसे इस रूप नहीं सच खंड के है बेगमपुरा शहर को नाओ दूख अदो नहीं ते ठाओ गमातों उपपर गुरु दे हकम ते पाने ते सच ते चल देया ओ जीवन दा जिड़ा अनपावते अनन्द है ओ हई बेगमपुरा है इस करके ओ सेवा ते सिमरंटो जीड़ा अनन्द पराबत हुंदा है जिमें हमाजू पंच्छी दे पंख जीड़े तीरानो दे देश बेच लाए गए कलगी तर जी गेंदे आओ ही गरबानी दा जाप दे नाम दा सिमरंद आत्मानू प्रमात्मा बेच लाए जान्दा है इस करके पाही ए चोथी रचना शिरिमान पाही गुर्दास जी दिये अकाली रचना माराज ने सनमान्त दे परमान्त कर दिद्दी पंच्वी रचना बादशा दरवेश गुरुगो बेंद सेंग थक्त हक अंदेश गुरुगो बेंद सेंग शाहे शाहिन शाह गुरुगो बेंद सेंग बर्दू आलम शाह गुरुगो बेंद सेंग अबरे रहम अकबार गुरुगो बेंद सेंग, ताशकल यशरार, गुरुगो बेंद सेंग, हक हक आईना, गुरुगो बेंद सेंग, खाल सो बेकीना, गुरुगो बेंद सेंग, आर अचना कर्मवाळा कवी बाहिनांद लाल, लाल सल्प सग गलाम, गुरुगो बेंद सेंग, ये आखरी शर्द है बादशाद रवेश गुरु गोभेंद सेंग ते पाइन अंदलाल ना थोड़ी जी मुलागाद हो गए पहला है बहादर्शा दे मुन्शी सी बहादर्शा रंग जेव दा पुत्तर सारे शहजादियां जो पड़े आ लिखेया दे दमागी बंदा जाने जानदा सी अरंग जेव ने बड़े बड़े काजी मुलाने के दे नवास अस्थान के रखके नू बढ़ाओं दे रहे पहला तो नजर सीए दे रंग जेव दी ये मेरा कावल बच्चा है मादा पिता नो इल्म हंदा जोग गेड़ा दे उने वी बड़ी तवज्जों दे के नो सारी दलीम दवाई बहादर शान एक देन अरंग जेव दे दरवार वेच कुरान सरीफ दा एक शवद हो दा अर्थ असल वेच अरंग जेव भी ने जानदा से उने क्या वी इनू इन्ना पड़ा उंदा की फैदा नड़े दी बर्ख कर दे परे दरवार जेव दा बहाद आसी फर उनुके थो होगे उके ना जी हो है वी अर्थ बड़ा में गाएगा एदी मैं बचारत वानू कल दे दरवार किसना में जलवे भी ठीक है चला गया बड़ा उदास भी है नंदलाले दा मुर्शी सी का बहादर शादा उके ना शाहा अजद्रे चेरे दे उदासी है के ना वी कारने दा एए वही कुरान सरीफ दा एक शब्द मेरे पिता ने पुछे है एन्नी मेरी पड़ाई कराई बड़ी तवज्जों दिती उन्ना ने मेरी विद्या तलीम बलनू मेनू ए अर्थ दा पता नहीं नंदलाल भेना वही सना शब्दा पर हमल के हल कर लिये अगले दनों दे दर्वाल चे चल गया चाहीं चाहीं फिर ने अर्थ सना राता रंग जेव फिर भज गया वो के ना भी असल विच तेरे दमाग दिये जड़ा सुर्त बोद्नी है फिर भी पिता सीगा फिर मन गया जी हां असल विचे मेरा मनशीय पाही नंदलाल इस अर्थ उनने की तेरे फ्रांग जेव दा एक बार मथा ठंक गया इंदा इड़ा बदवान उता इसलाम के होना चाही दा एहो इदा मिशन सीगा इस दुनिया जो मैं इसलाम का स्टेट आज हो किसी पगजादी कर रहे हैं एहो इदा मिशन सी एक इंदा सारी अर्प कंट्री इसलाम क स्टेट बणावांगा एक अल्ला हुआ अकवर क्या करन के सारे उनुकर ना गल सोनो कल नो तेरा मनशी मेनू मेलना जाइद है उनुकल दे दरवार जे लेके आए बहादर शाह जान गया भी होने दा जानता अर्म बदलेगा जाँ कोई एदा होर तर्म है सनतन मत यू इनू स अल्डामत लेखा ए मेरा सजण मित्रा नंदलाल उन्हें आगे उनु सारी बारता दस थी यह वही ओ गल होगी बर्गत मैं तो अट्डा भेरवा दस वेठा ते कल मेरे पिताजी तेनू मेलना जाओ देनू ते एवी दस दिया उन्हान ने तेनू सब तो पहला कहना इसलाम द रखके जाना जोन है ते मैं तनो सही सलामत गड़ सकने फिरे ने उदी मादद की थी पूरे प्रवंद राड़ अपने आदमी लागे वाही नंदलाल मुस रखेया साय तो फुथों जेड़ा गड़ देता है इदर हुन नंदलाल वाले आजो वाही नंदलाल हुन आलम फाज कविशर शायर शवदान जूड़ना गवना इदी किरिया पर किरिया से दुनिया जफेरे ने मिम्मा सुनी साहिब एकमाल बादशा दरवेश दशमेश पिता गुरु गोबंद सेंग साहिब कलंगी तर पादशा दे दरवार दी इंदे वहीं मर्दां दी फाज बना रहे ने खाल्सा पंथ उना ने सर्ज दिता है ते राज करेगा खाल्सा दा ढंका वजा दिता जवर जल्म दा अन्या करम दा उना ने कार जज अनंद पूर सैवत तो रंब कर दिता है दुनिया दे तखते दे तीजा पंथ सब था मुख्तियार खाल सा कियो बख्ष दियो इन ही को जम्मा आज खाल सा खास पहो है सत्गुर के दरबार उटक बेखके सारे ही कम गए खजान टीवी संग, नगार टीवी संग, लांगरी भी संग, नशान टीवी संग गुरू कर दे सारे पहरे ही महरजने सिंगा नो देते ते जड़े मसंद सी गे दादी मादा गुले चले गे अंदे दादी मादा ये गाला कोई असी जद्धी पुस्ती गुरू कर दे नुकर हां पैरे दार हां मसंद ते आज इड़े अजे कल जट भूट नाई शीमवेच मे आरक मे आर सारियां जातियां इन्हाने कठे करके अमर्त शिकाता इन्हें खालसा बंथ बन गया सारे पैरे उन्हानों दे देते सारियां सरदारियां भक्षिशयां उन्हानों संबातियां किसे जात पात दा कोई ग्रेज नी कीता सब बे संजी वाल सदायन तू किसे न दिस से बहरा जीयो आप देश करता उन्हाने वह ये दर सब्दा संज है ये थे जात पाद उच नीच दा कोई बेद पाव नहीं जो शर्ण आवा है तस कंठल आवा है ये बिर्द स्वामी संदा ये अलान कर देता माता जी केंदे भई उन्ना दिगी सोनली चलो प्राणे नवकर सी गुरू कर दे माता जी कोल बैठे सन बचन होया माता जी केंदे भई मसंद भी अपने पुराणे सेवक ने लाल जी इन्ना देवी अन्नी सकती ना करो मैं रहा किने माता जी गुरु कार्जोईना नो सब कुछ मिले ते हुन पर गुरु कार्दा जिड़ा कैदा कनून ओ अमर्त पीव हो सदाचर जीव हो हर सिमर्त अंद अनंता अन ए अकाल पुर्खदा हुक्म है फुद पहले अमर्त तारी गुरु गोविंद सिंग सेव दश्मेश किता जी आप होए आप अमर्त शक के क्या अमर्त पीया सद्गुर्दिया अबर ना जाना दू आतिया दूजे तीजे आंदी कनौड चक्की गई एक अकाल पुर्खदा ओट आसरा प्रापत हो गया कि ओ सारी बारता सद्गुरु पात्षादी मेंमा बढ़्याई प्रग्ट पही सगले जोग अंतर गुर्णानक की बढ़्याई ये बढ़्याई जगत देविच परगट सीगी ते नंदलाल ने सौन लगी को कभी शर सीगा पात्षादे दर्वार आगया आज डिया पाशवद बढ़े ने ये उने ना कलगीदार जीनू मथा टेकन विले बढ़े सिपाई नंदला ये ओ कान ते हाथ रखके उच्ची हेक देवेच माराईदा जस कहूंदा बादशा दर्वेश गुरुगो बेंद सेंग हक हक अंदेश गुरुगो बेंद सेंग अबरे रहमत बार गुरुगो बेंद सेंग बेकसारह यार गुरुगो बेंद सेंग जिवे अपन होर पे टामा लेके होने हैं ए रोज कोई शर्द लेखके लेओंदा माराईदी सो बच फिर अगे खड़के गऊंदा माराईदे बवंजा दर्वारी कवी सन ते उन्हा चो पहला दर्जा एना दी पाओ पगती ते सिखी सेव की सदका सारे कवियां ने भी मन लेआ के नंदलाल साड़ा सरदार है भवंजा कवियां दे मुखी होई नेक्का माराईदे दर्वारी रतन कवी ने जिनना दी रचना राजनीतक दार्मकार्थक सारे पक्खानों जागर कर दीया सेना पती कवी जिनना ने आ राजनीतक चिनाके दा वर्नन की दे होर बड़े गुरू के दरवारी रतन और पाही नंदलाल जी नू पहला दरजा दो जहान ने गीमता यकतार मुए यार मा नंदलाल के दा कलंगी तर जी तो अड़े दाड़े दे आएक केस रोम दी जड़ी कीमता है ना वो दो जहान दो जहान ने गीमता यकतार मुए यार मा मेरे मालक मेरे मर्शब दाए दिदार है यू ना दी सोबा है यू पही नंदलाल बरागी होगे गौंदा बहुत बड़ी बड़ी मिली है यू ना ने को थी लिखी सी जंदगी नामा कलगी तारजी नू पेट कीती माराज बड़े परसालों मारे कें दे नंदलाला ये ता बंदगी नामा है इनू पढ़न वालयानों थे बंदगी दात प्रापत होगेगी अपने गुरु चरना ते इतवार पर उसा आवेगा सिखी सेव की मान विच परगटेगी ए बंदगी नामा है एक शहिदान वफा होर बड़िया रचनामा पाई नंदलाल जी दियाने एवी सत्गुरा ने जिमें पंदरां पगतांदी बानी परमानता है इसे तरह एदो पाई गुर्दास जीते पाई नंदलाल जी एदो वी गुरु दरवार विच परमानत ने एना दी रचना गुरु पात्षा में अपनी दरगादे विच परमानत कीती है ता ए साड़े पिता पुर्ख्यां दाख जाना चवदा पूथियां सिरी गुर परताप सूर्ज गरंथ क्रित कवी शिरी चूडा मान कवी पाई रतन पाई संतोख सेंग जी जिन्ना ने ए गुरु का अमर्द मई तहास चार पूथियां जिसीरी नानक परकास सैव पिबाकी सारा ए सारियां पात्षा यांदा के आस वर्नन कीता इसे तरह पाई रतन संग जी पंगू जिन्ना दो सिंगा ने मसे रंगड़नू हर मंदर सैव दी बैदवी कर देयां सोदा लादिता ते उदा सेर लागे भीका नेर लगए उन्हा चुए कसी पाही मताव सेंग उदा पुत्तर होया पाही राए सेंग ते उदा पुत्तर अगे होया पाही रतन सेंग बंगू उन्हे कते आस लिखेया जदो अंगरेज़ा ने खोज की दी कि ए अखाल सा आखर है कौन उन्हा ने लंडन दे विच्चों एक जसूस पेजया उदा नाम सी माली कैप्टन मरे कपता उपहला दिली आगया उथे आगे काजिया मलाने तो पुछन लागया किन्दा जी असेख खाल सा पंथ एकौन ने किन्हा दा नाम है उदे बारे दस्या उखने पहले इंतपे पैसी खाल से तो भी बारी ते उना दी तिली नो लुटेया लहौर लुटेया कुके ते पलीग जान गे उगे ने जी केडा खाल सा पंथ एक लटे रे लोकां दा के तड़ा है सडे नाने कोडे खोले सडे नाने हथे आर खोले ते होन लुटा मारां कर दे एनी दस्या वी गुरु नानक सैवे ना दे सिख पंथ दे बानी होये ने जिनना ने सत समंदर सत दीप ते नाओ खंडां दे विच खाल से राजदा नक्षा बनाया है दसेपात शेया ना बरनर ने दसेआँ गुरु अरजम देव सैव दी शही दी बावर दरव ननल गुरु करदा बैर बरोद किथों इना ने शुरू कीता ते अगे गुरु अर्जम देव सैव दी शही दीक राभ दा दो से एनी दस्या वी जड़ा राज बावर ने अब मुगला ने हुन तक कीता रंग जे फ्रक्षियर तक ए गुरु नानक दे चर्णा जोई द्वाव मिली सी बावर नो एनी दस्या एने तो लटेरे लोग ने साथे कोडे ते हथ्यार खोके लुटा मारां करते जे और ओभी इंग् तेरे मुल्खां दे राज के में कर लेंगे चोरां दे करे कदे दीवे नहीं बल दे लुटेरे कदे राज सलामत नहीं कर सकते उन्हें क्या भी होर खोज करी है उप आई पठिंडे आ गया ए फ्रोजपुर पठिंडा अलो दे आना एंग्रेजां दे जंक्षन बनाए होय सी अरे इलांदी काट भी उन्हा ने कटी है फ्रंगियाने बहुत कुछ देगे भी गयने डियानू अरो तो जादा किते बड़ा नैव खजानना लुटे आविया है परसास संगत जी उन्हा ने खोज करवाई भी ए खालसा पंथकौन पहला मुगलाना लड़या फुर साथा फरंगियां दा इन्हाने खात्मा कर दिता जेड़े बुड़ा दल दे सत्मे जतेदार होय ने बबाबा हनुमान सिंग जी चंडी गड महाली दे विच उन्हा दा अस्थान है अंगरे जाना लड़दे होय शहीद होय अजगल कोई कहन दा जी आ नहिंगा सिंगा दा की दे आसा इन्हा ने की करे है अ सौक साल पहला सारा हिंदुस्तान इन्हा दे शदर शाया जी सी जदो एमद्शा अवदाली एमद्शा दरानी कदे कोई लटेरा आ गया कदे कोई साधियां भव बेटियां ती हां पहणानू बेपत करदे लुट्टा मारां करदे ते शौक नड़ चले जान्दे अगर उना दा रस्ता रोके आ दे गुरू बंथ खाल से ने अवदाली लोथां दे विच लोक के बजया दे कावल नी पहुंचे आराज ही मर गया होजा देले बड़े बड़े दरानीया नरानीया दे चेरे आ दे शेकन कर दे दी खाल से ने जेड़े कदे साड़ा मुल्क लुट दे सी उना दे कावल कंदाहार अफगानस्तान अज जिते अमरीका पर गिया फोजावी असफलने उना दे लाकिया दे कमांडर एंचीफ ग्रेटर हजारा सरदार हरी सिंग जी नलवा गवर्नर कश्मीर पहला उत्थे तैनात सी फिर अज़तर गड़ पड़ जादे सी फगानस्तान दे लाकिया शेरे पंजाव केंदे नलवे नो पेज़ो दोगरे विए होई चांदे सी उदे तो पहपी तो हंदे सान नलवे सरदार तो वो गुरु करदा एक पफावा दार जरले ल सी अपने आपनों एक सैनक समझदा सी गुरु करदा क्योंके खाल सा काल पुर्ख की फाज इन हिंगा सिंगा दाते आसा है सदियां तो गुरु पंथने गरेजां ते मुगलान लड़ाईयां लड़ियां आज दी दिली आज राजता नहीं है सतारा ठारा वार जित के शड़ी इंदे दिली ते बिली है फेर जदों दिल कीता कवजा कर लाओं क्योंके गुरु आने बर्दान ने दिली तख्त पर बहेंगी आप गुरु की फाज छतर भरा वैसीस पर बढ़ी करेंगे माज बचन होई ने गुरु नान के साथ दे ता ओ सारी जड़ी वारता गुरु कर दी महमा बड़े आई ए पही कीमती रतन जवाहर मानक ने जिनना ने अपने पिताप और ख्यांदे जानके सिखी दे कैदे कनून मरजादावा सम्भिया ने असल वे चुना ने ही गुरु किया खुशिया ते रहमतानों समभा लिया है अपना ए सब तों बड़ा ते एहम प्राप्ती वाला जिड़ा ए गुरु सिखी दा रस्ता है एनों त्याग के कोई नव खंडादे भी राज कर ले जद पिछे मुड़के विखेगा अपना कोई नहीं होवेगा फिर कारू बादशाव आंग रुंदार वानना होवेगा क्या ते खटे आ कहां गवाया मैं दुनिया ज़ आया पदा ही नि लगया सुपने वांगी गुजर गया सब कुछ फिर हो सोचदा नान को समयों रम गयो अब क्यों रोबत अंद ते जे गुरु की सि अकली तरती साथ की असारी दुनिया ते सड़ा ही राज है जिते गुरु का सेख शाष्ट्रा ना लैस खड़ा होगे राजी हंदर कोई बला नी भड़क दी ताई महाराज ने शाष्ट्रा नू महांता दिती है प्राणे समया जो साडिया मातामा सारिया इस्तरिया जाओ दखनी से खने जड़े ओ मातामा पहनाने अजवी उमर जादा सम्भी है हर किसे दे कमर का सेख खंजर कटार कोई ना कोई शाष्ट्र होगेगा इमारा इदिया बख्ष शान है शाष्ट्रा दी बहुत बड़ी सरख्या है इस करके सारिया नियामता संपन जोगने ते जे कोई इना नुकला के कदे भी सदीव सोखनों प्रापत नी हो सकेगा सद्गुरा ने सारा सरवंस कुर्बान करके समय हो ही हकम कीता अमर्त पीव हो सदा चरजीव हो के लो तो अड़े सिरों सब दुश्मना दे शाय टांग दिते तो अड़ा मुल्क अजाद करवा दिता अमर्त दा महा कों बला दिता ते सच है जिसनों शकंदर बादशावी टूंडदा मरेया वो अमर्त आपानों नसीब हो गया है अमर्त पीव है अमर सो होए एक गुरू का फुर्मान है कि जिसने अमर्त दी दाद परापत कर लई तो जन्म मर्म दे चक्करतों अमर हो गया मुक्त हो गया एतनियां बडियां रह्म तां बक्षिशां दो जहां नादे मालक सचे पात्षा ने अपां तमाम सारें ते गीतियां ने जिनना नू पाई संबन दी लोड़ है तां वो बचन सी ते आसदी दुनियां दा पाई रतन संग पंगो फिरो जड़ा अंग्रेज़ां दा रपोर् पाउसा कौन है सिख पंथ दा की रजना मूल पाव है उन्हें विए होई कुछ लखाता के ना जी इता बगावती लोग ने इता जरहम पेशा लोग ने पबलक दे बंदेया कोडे हधियार इनना ने खोले ने ते हों लुटा मारां करते हैं इनना ने विए होई त्यास लख किरिया कर महंदा से पाही रतन सेंग पंगो किसे कार्ज उद्र नू आये उद्रों अंग्रेज अफसर जिड़ा जसूस सी ब्रेट्स सरकार दा लंडन तों आया सी इनना दोना दी मुलाकाद हो गए उन्हें बेख्या भी दा हुलिया जिड़े मैंनू लोग दसे ने खाल सा सेंग जहां सेख पंथ उन्हां वर गए उन्हें मुलाकात की ती उच्छिया के यह सेख तर्मनल सबंद तों कि खाल सा कौन है कि पंथ कितों परगट होया पाई रतन सेंग नों इन्हें पहला वड़ा वी जिड़ा लिख्या सी दिल्ली तों विछिंडे तों दखाया और र प्रूंड फिचके पहले ने जो आर्यान अलची दे ने उन्हादा थे आसे बैहीमान लोग की दसन नहीं इसवाद आटया साथे पिता पुर्खियां यह बाबाणियां कहाणियां पत सपोत करें एसाधे बाबयां दियां कहाणियां इसाधे तों पॉच्छ ए वो गुरु गोगन संग महाराज दी अंस वंस है खाल सा ओ जड़ा फौलादी जो उस महाराज ने अमर्त चपाया वज तक ते करोडाम रह्मंडा नू फदे करन तक अमर हो गएगा एओ पाई तरतन संग ने फिर गुरु नानक सहिव तो शुरू किता दे आसा इना वी एओ अकाल पुर्खने तडफ दी दुनिया नू रखन लई अवतार तार्म कीता ते उन्हा दा नाम सी गुरु नानक देव साहिव उन्हा ने दस अवतार तार्म कीते पूरा संखेब दे विच दस्या क्योंके एक रपोर्ट है CID जो लंडन सरकार ने रपोर्ट दे रूप विच मुगाई है विखाल सा काउन है जो ए ब्रेक्स सरकार ना टकरा रहे है आखरों लोग काउन ने ए पुछन वास ते तब फिर उन्हे रदन संख ने सारे सद्गुरांदा तूक मतर दे आस लखाता फिर शही दानदा लखाया ये पंधच एहोजे जर्नायल होए ने एहोजे संत होए ने बाबा बुटा सहब बर गे ऐसे ऐसे सिद्की गुर सेख होए ने पाई तारू संख बर गे कर परवार आज रहें दियां पंद सदी सेवा करनी गुरू कर दी टैल ताब आज रहना ती उसारे अंदियां साखियां सनेंगा ओ ते आस लिखके फिर ओ लंडन नू बाप समुड गया ब्रेट से सरकार ने एक बैठक बलाई पंजाबी पाशा जानू लोग दपाशिये उत्थे कठे कीते केंदे सारा सानू साथी पाशाच दसोगी है की हल है ते उनना ने जिदो एंगलिश देवे जोदा अवतारा करता वेजी आज चीज है खाल सा यहों अकाल पुर्खता अवतार होया उनने दासस रूपतार्न कीते उनने यके तीजा पंथ दुनियां ते साज्य है उननो केंदेने खाल सा खाल सा काल पुर्ख की फाज प्रग्टियो परमात्म को माज जदू हैं संखेब नरू समझाया देखो अंगरेजजान दी फराख दिली उनना ने दो साथ मुल्खां दी पाशा बेच्च को अतियास उतारा करवाया उनना मुल्खां दी पाशा चीज फिर उनना दी या लाइवरेरियां दे विच बेच्च देतां के दुनियां दे तखते दे एक ऐहो जा कभीला मुल्खा पंथ फर्गत हैं जिसनों खालसा बंठगाँदेने आउना दा एतिहास है कहँंदे भी अज तक भी उनना मुल्खांदिया लाइब्रेरियां जो खो एतिहास संब्याब कमें उन्हानु पता है भाई ये कोहे नूर्तों लेके आ सारे मल्खांदा राज पाग इन्हां दे चर्ना विच ही होया गर्दा सी कि सब उन्हान लोकानु जान कारी है प्राद्र जड़े दस्ता वेज सी सा साखिया होर चीज़ां अंग्रेज्चा ने उन्हां गव्त करण दी कोशिश करी विगना जो इन्हान उन्हानु सेथ मिल दी है खांसला मिलता है समें दी तर्दीव बारुज ज़े दसी होई है बारत यहां होगेगा अंग्रेजाना राजावेगा फिर खाल सा उन्हों खत्म कर देवेगा उची जाना ने गवब्त की दियां समसार को पर अतन सौ साखी उन्हों ने बैन कर देती ते होर बड़ा कुछ कर दियां खीर एक दिन एस मल्क नो शट के जान नहीं मजबूर हो गए एक पाई इतहास है ते उन्हा ने लखाया फोर बड़े गुरू के कीमती रतन जवहरातना रूपी गुरसिक जिवे के पाई सुखा सेंग जी गुरबलास पादशाही सेवे गुरू का इनाइव खजाना है जो इतहास के समगरी है इतहास जितना गुरू की कसवटी गरबानी द आसे दे अनसार ते गुरू की रैत मरजादा दे अनसार है तो सही सलामत है बहुता कोछ साधे ते आसवेच वी मलावट कीती जा रही है समय समय दियां सरकारां दे ए अजंडे हुंदे ने किसे कवम नू अपने मार्क तो पढ़काना होवे उन्हा दे इतहास कमलवे उन्हा दा कांटा बदल जाना है नवही अतिहास है वही फोकियां यह गल्ला सखाद में है वो अपनी असलियत पुल जाना है किसे कवम नू दुनिया तो लोग करंदाए भी एक बड़ा तरीका है ते अक्सर होगी सब लोग काने गर के वेखिया है पर एक गुरू का पंत खालसा अ हमर है ते एलानिया के आज अंदा एक दिन एस सारे बल्ड ते चौदा हजार साल राज करेंगा क्योंके गुरू नानक देव सहिव ने मक्के देविच करनी नामेच इना शवदानों दर्ज कीता है अगर दसमा जामा क्या सी ते वो सच्चा हो गया दसमा जामा पहन कर बैठ है गुरू नानक साहिव और अंग जेव बादशास्यों जुद करूं बहबार चौदां जंग कीते गुरू गोबन संग माराज ने ते अलोप हो गए गुरू